Hello friends, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear friends, आज के वीडियो में हम देखेंगे प्रीवियस ईयर का बीएड का क्वेश्चंस पेपर और उसको हम सॉल्व भी करके सारी चीज़ों को समझाकर आपको बताने वाले हैं, ठीक है। और B.Sc B.Ed B.A B.Ed में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी प्रकार के सारे चीज़ों को हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, जिससे कि बीएड और B.A B.Ed B.Sc B.Ed से संबंधित जो भी एंट्रेंस एग्जाम से संबंधित जो भी जानकारी है, लेटेस्ट अपडेट, वो आपको मिलती रहे। ओके, तो चलिए इससे पहले हम जान लें कि हमारा जो उसमें पार्टीशन है वो कितने अंक का है, यानी टोटल जो मार्क्स है वो 100। तो इस प्रकार से 100 नंबर के टोटल क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, जिसमें कि फर्स्ट पार्ट क्या होगा 30 मार्क्स का, वो होगा आपका ये मानसिक योग्यता यानी सामान्य मानसिक योग्यता जो कि रीजनिंग के अंतर्गत आ जाएगा, जनरल एप्टीट्यूड। फिर जनरल नॉलेज ये आपका 20 मार्क्स का होगा, शिक्षण अभिरुचि ये 30 मार्क्स का होगा, और जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश ये 10-10 मार्क्स के होंगे। इस प्रकार से अगर हम देखें तो टोटल आपका 100 मार्क्स का आपके पास ये पेपर होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आपको किस प्रकार से सारी चीज़ों को सॉल्व करना रहता है। फर्स्ट है आपका जनरल मेंटल एलिजिबिलिटी। तो उसको अगर हम देखें सामान्य मानसिक योग्यता, तो इसमें किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो देख सकते हैं आप। प्रश्न है आपके पास कि निम्नलिखित में से कौन सा चित्र आभूषण सोना और चांदी के मध्य सही संबंध है। Which of the following diagram represents correct relationship between और ऑर्नामेंट्स गोल्ड एंड सिल्वर, तो ये आपको बताना है। ओके, तो इससे पहले अगर हम देखें तो ये जो आपके पास ऑप्शन दिख रहा है, अगर आप अच्छे से ध्यान से देखें सारे ऑप्शन को देख सकते हैं आपके पास, तो ये बताना है कि गोल्ड, सिल्वर, ओके, और आभूषण का ये संबंध है। तो यहाँ पास फर्स्ट वाले अगर ऑप्शन में देखें तो ये जो जितने भी सर्कल बने हैं ये सब अलग अलग बने हैं, ठीक है, एक दूसरे से कोरिलेट नहीं कर रहे हैं, राइट। तो इसमें भी ये तीन दोनों में भी सेम ऐसा ही है, लेकिन अगर डी नंबर ऑप्शन देखेंगे तो अगर आप इसको एक आभूषण मान लें और ये वाले को अगर गोल्ड ले लें और ये वाले को सिल्वर, ठीक है, इसको सिल्वर ले लेते हैं, इधर गोल्ड ले लेते हैं, और ये हो गया आपके पास आभूषण। तो ये तीनों एक दूसरे से संबंध रख रहे हैं, तो इसलिए option number D correct answer होगा, राइट। नेक्स्ट देखिए, निम्न व्यवस्था में कितने ऐसे अक्षर हैं जिसके ठीक पहले एक चित्र है, जिसके ठीक पहले एक चित्र है, ठीक है।
तथा बाद में एक अंक है। तो आपको यहाँ पर जो ऑर्डर दिया हुआ है इसमें आपको बताना है कि कौन से कितने ऐसे अक्षर हैं जिनके ठीक पहले एक डायग्राम है और बाद में एक अंक है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं, अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पास आपको दिखाई देगा कि ये वाला जो पार्टीशन आपको दिख रहा है ये बी, ठीक है, बी के पहले एक डायग्राम है जो कि एक स्क्वायर बना हुआ है और बी के बाद यहाँ पास एक डिजिट है। ठीक है, राइट, तो केवल एक ही ऐसा अक्षर है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन है, राम श्याम से लंबा है, राम श्याम से लंबा है और श्याम मोहन से छोटा है। हरीश अमर से लंबा है परंतु श्याम से छोटा है। यदि राम मोहन से लंबा है तो इनमें से किसकी लंबाई सबसे कम होगी? ठीक है, तो इनमें से सबसे कम लंबाई किसकी होगी? तो अमर की होगी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भिन्न को चुनना है आपको, choose the odd one out. ठीक है, तो देखिए क्या क्या है, मतलब जो आपको इससे अलग मिले है ना उसे आपको यहाँ से चुनना है। तो 72 12 बोला गया है, 96 84 है, 120 74 है और 84 24 है। ओके, तो इस प्रकार से जो आपके पास दिया, तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर है, जैसे ये 72 12 दिया हुआ है, 96 84 दिया है, 120 74 दिया है और 48 24 दिया है। तो ये देख सकते हैं आप कि 12 के टेबल में 12 भी आता है और 72 भी आता है, 12 6 72, राइट। फिर यहाँ पास अगर देखें बी नंबर में तो 84 और 96 भी आता है, राइट। और डी ऑप्शन में देखेंगे तो 48 और 24 भी आता है। बट अगर सी ऑप्शन अगर आप चेक करें तो सी ऑप्शन में क्या दिया है, 120 74, तो ये जो 74 है ये 12 के टेबल में नहीं आता है, तो it is a odd, right. Okay, next question है, विन को चूज करना है, choose the odd one out, Jammu and Kashmir, Haryana, Himachal Pradesh और पंजाब। तो इनमें से आपको क्या करना है, एक भिन्न को चुनना हुआ है। ठीक है, तो अब देख सकते हैं अगर हम बात करें कि यहाँ पास क्या दिया है, जम्मू एंड कश्मीर और उसके बाद हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। ठीक है, तो ये तीनों एक दूसरे से रिलेट रख रहे हैं। ठीक, तो सबसे अलग क्या है, ये उत्तरी भाग है, राइट। तो ये हो गया Jammu and Kashmir is a correct answer.
नेक्स्ट, भिन्न को ज्ञात करना है आपको। तो भिन्न को ज्ञात करेंगे, किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने बताया था उसी ऑर्डर को फॉलो करना है आपको। तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, जो भिन्न होगा वो ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 7 है। इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। तो देखिए दिया हुआ है कि how many squares are there in a figure given below. आपको क्या करना है, इसमें स्क्वायर काउंट करना है। तो डियर फ्रेंड्स, आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप इसको स्क्वायर कितने हैं यहाँ पर आप कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, ओके। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8 है, कौन सी संख्या प्रश्न चिन्ह, कौन सी संख्या प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर कौन सा डिजिट आएगा according to this sequence. Okay, तो अगर बात करें यहाँ पर सीक्वेंस का, तो देख सकते हैं आपके पास यहाँ पर अलग अलग सीक्वेंस दिया हुआ है। तो अगर इसके अनुसार अगर हम देखें तो यहाँ पास आपके पास क्या आना चाहिए था। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम इसकी बात करेंगे तो देख सकते हैं आपके पास यहाँ पास जो ऑर्डर दिया है वो कुछ इस प्रकार से है कि ये 5, 11 और 4 इन तीनों को प्लस करना है। ठीक है, ये इस प्रकार से प्लस करना है और इसको माइनस कर देना है। यानी 5 और 11 अगर देखेंगे तो कितना होगा आपके पास 16, 16 और 4, 16 और 4 कितना हो गया 20, 20 में 13 को माइनस कर दीजिए, आपके पास 7 आएगा। सेम टाइप 2 5 7, 7 3 10, 10 में आप 7 को माइनस करेंगे 3 आपके पास आएगा। तो सेम टाइप यहाँ भी आपके पास ऐसे ही करना है कि 23 और 31 को आपको प्लस करना है। तो 21, 23 और 31 को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा 23 और ये 31 यानी 24 और फिर इसके बाद ये 54 आएगा। ठीक है, 54 आ गया, 54 और फिर आप 12 को प्लस कर दीजिए, राइट, तो कितना आएगा 66 आ जाएगा। तो 66 में आपको 37 को माइनस करना है, राइट। तो 66 में 37 को माइनस करने पे आपके पास कितना आएगा 16। तो 16 में से 7 को माइनस करेंगे 9 आएगा और यहाँ 5 में 3 को माइनस करेंगे 2 आएगा, ये आ गया आपके पास 29। तो सेम यहाँ भी आपको कुछ इसी प्रकार से करना है कि 17 और 23 को प्लस करना है। ठीक है, तो 17 और 23 को जब प्लस करेंगे तो ये आपके पास आ गया 40 और 40 में 8 को प्लस करेंगे तो 48 आ गया। तो 48 में आप 29 को 29 को आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ हो गया 18, 18 में एक कैरी लेगा, 18 में 9 को माइनस करो 9 आ जाएगा आपके पास, 3 में 2 से माइनस करेंगे 1 आएगा, means option number 1 is the correct answer, right. तो इस ऑर्डर में आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है यहाँ पास विलुप्त पद ज्ञात करना है, means find the missing term, आपको इनमें से फाइंड करना है। क्या क्या दिया हुआ है, 1 2 3 11 7 5 और 120 1 120 45 और इसके बाद आपके पास क्वेश्चंस मार्क है, ठीक है। इसके लिए आपको करना ये है कि सबसे पहले आप देख सकते हैं इसका एक ऐसे जब भी प्रश्न आपको मिले तो आपको एक ऑर्डर बनाना पड़ेगा, ठीक है। ऑर्डर किस प्रकार से, या तो रो में आपको बनाना है या तो फिर कॉलम में बनाना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको रो और कॉलम का विशेष ध्यान रखना है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पास हम क्या करेंगे, हम ऑर्डर को फॉलो करेंगे, तो कॉलम का भी आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं 1 2 और 3, ठीक है। अगर सबको प्लस कर दें 6 आ रहा है, ठीक है, तो मीन्स, और फिर इसके बाद 11 7 और 5 इनको प्लस करेंगे तो कितना आ रहा है आपके पास 18 और ये 5 ये 23। तो ये एक कोई ऑर्डर नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसलिए इस ऑर्डर को हम यूज़ नहीं करेंगे। हमको क्या करना है, अब वर्टिकल लेंगे, ठीक है, तो यानी कॉलम वाला यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं ये 1 और 11 दिया हुआ है, तो अगर हम 11 में 1 को प्लस कर दें, 11 में 1 को प्लस कर दें तो कितना मिलेगा 12, और 11 में 1 को माइनस कर दें तो कितना मिलेगा 10 मिलेगा, ठीक है। अगर हम दोनों का मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास 120 आएगा, राइट। इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि जो सेंटर वाली जो डिजिट है उसको ऊपर वाले डिजिट से क्या करना है, प्लस करना है, ठीक है, और सेम उतने ही डिजिट को माइनस करना है, तो यहाँ 5 आएगा, दोनों का मल्टीप्लाई कर देना है तो 45 आ गया। सेम अब यहाँ भी आपके पास ऐसे ही करेंगे, 5 में 3 को प्लस करेंगे तो 8 आएगा, 5 में 3 को माइनस करने पे 2 आएगा, तो दोनों का मल्टीप्लाई कितना होगा 16 हो गया। तो option number C is the correct answer, right. Okay, next अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 10 है, निम्नलिखित श्रेणी में अगला वर्ण कौन सा होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर वर्ण पूछा है कि कौन सा होगा, तो के, एम, क्यू और एस दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो अब के के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पास M लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पास अगर आप यहाँ देखेंगे तो आपको आसानी से दिखेगा कि अगर K, M और Q और S, तो M और Q के बीच में दो का गैप है, तो Q और S के लिए भी कुछ इसी प्रकार से होगा। तो S के बाद भी दो गैप अगर हम करेंगे तो T U W, यहाँ पास क्या मिलेगा आपको, K, M, Q और S, ठीक है, P Q R S T U V, okay. तो इस प्रकार से आपके पास, तो इसका जो ऑप्शन नंबर होगा ए, ओके, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, W यहाँ आएगा, ठीक है, ओके। तो इस प्रकार से आप इसको यहाँ से बनाएंगे, मतलब जो 3 यानी 3 3 का गैप है, तो 3 का गैप हुआ तो ये मेन मिलेगा आपको, W मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो निम्नलिखित श्रेणी को पूर्ण करें। तो ये जो सीरीज दिया हुआ है इसको आपको कंप्लीट करना है। तो कंप्लीट कैसे करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पास आपके पास EA और HG, K, M और NS दिया हुआ है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, Q और Y हो जाएगा। नेक्स्ट है लुप्त पद को ज्ञात करें, यानी यहाँ पर से जो क्वेश्चंस में दिया हुआ है उसको आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। D F G H J K L M N दिया हुआ है, तो यहाँ पास क्या आएगा, M N O P, ठीक है, क्योंकि यहाँ पास एक एक गैप मिल रहा है तो यहाँ पास P आएगा। नेक्स्ट, वह घन चुनिए जो दिए गए कागज के टुकड़े में क्या कर P से बनने वाले बॉक्स के समरूप है, ठीक है, कागज के जो टुकड़े हैं उसके बनने वाले P से बनने वाले बॉक्स के समरूप है, मतलब P के जैसे हैं, ठीक है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पास। तो अब इनमें से आपको चूज करना है उसको, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर इस क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग इसका जब सॉल्यूशन हम करेंगे तो हम पाएंगे कि आपके पास यहाँ पास क्या क्या दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अगर यहाँ देखें, आपके पास एक घन यहाँ पास दिया हुआ है, ठीक है, दूसरा स्क्वायर दिया हुआ है कि यहाँ पास, ठीक है। तो इसका अगर हम आंसर देखेंगे तो आपके पास दो ऐसे यहाँ पास घन होंगे जो कि इसको P वाले कागज़ के टुकड़े से बन सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा कि केवल 1 और 2। ओके, अब नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, ये जो 14 से 15 नंबर के जो क्वेश्चंस मिलेंगे आपको कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर इसका अगर हम देखेंगे कितने प्रश्न दिया, कितने छोटे घन जिनका केवल एक फलक रंगा हो, ठीक है, तो ऐसे कितने घन होंगे, 24 घन होंगे। अगला प्रश्न है कि कितने छोटे घन होंगे जिनका कोई भी फलक न रंगा हो, ठीक है, तो इनमें से कितने फलक ऐसे होंगे जो कोई भी एक भी फलक न रंगा हो, तो ऐसे केवल 8 फलक होंगे जो कि बिल्कुल भी न रंगे हुए हों। नेक्स्ट है श्रेणी दिया हुआ है, इसको पूर्ण करना है, 2/5, 4/7, 7/9 और यहाँ देखेंगे 11/12 और एक क्वेश्चन मार्क दिया हुआ और 22/21 दिया हुआ है, ठीक है, 2 4 7 11, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो दिया हुआ है इसको आप नेक्स्ट क्या करें, अगर 2 में 2 को प्लस करने तो 4 आ रहा, राइट, ओके। अब इसके बाद 4 में 3 को प्लस करने पे कितना आया, 7, राइट। 7 और 4 को प्लस करने पे कितना आ रहा है, 11, राइट। तो इसी टाइप से अब आपके पास यहाँ क्या आएगा, ओके। तो ऐसे सॉल्व भी करना, तो क्वेश्चंस नंबर आपके पास जो 16 है उसके अनुसार आप इसको सॉल्व करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके पास जो डिफरेंस है वो कितने का है ना, 2 4 और 7, फिर 7 में अगर 4 को जोड़ दिया जाए तो कितना 11 आ गया, ठीक है। अब एक अंक और बढ़ जाएगा तो 11 में आप 5 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 16 आएगा, ठीक है। अब इसी प्रकार से नीचे का देखिए 5 2 7, 7 2 9, 9 के बाद कितने डिजिट को जोड़ा गया है, 9 के बाद यहाँ पर इंक्रीज किया गया है 10 11 12, ठीक है। तो इसी प्रकार से अब 3 संख्या जोड़ा, अब इसके बाद 4 संख्या जोड़ेगा यानी 12 और 4 16 आएगा, तो 16/16, तो इन दोनों को कैंसिल कर देंगे तो 1 आएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 70 देखिए, विलुप्त संख्या को ज्ञात कीजिए। डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे कि आप सभी को पेपर का पैटर्न पता चल सके और उसके अनुसार आप तैयारी कर सके। एक बुक ले लीजिए और भी जो उसी से आप तैयारी कीजिए, और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे तो हम आप लोगों के लिए उसके लिए वीडियो लेकर आएंगे, ओके। तो नेक्स्ट देखिए, विलुप्त संख्या आपको बताना है, ठीक है। तो विलुप्त संख्या को ज्ञात भी करना है आपको इसमें से, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, 3 7 23 और 95 दिया हुआ है, ठीक है। क्या दिया हुआ है, 95। तो इसके अनुसार अब आपके पास ऑप्शन में है, ऑप्शन में देख सकते हैं आपके पास क्या क्या है। ऑप्शन है 575, 479, 128 और 62। तो 95 के बाद वो कौन सी संख्या होगी, तो याद रखिए आप 479 हो जाएगी, ठीक है, विलुप्त संख्या है, राइट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित श्रेणी को पूर्ण करना है, कंप्लीट करना है इसको। तो CKE दिया हुआ है, ENI दिया हुआ है, GQM। इसको मैं फिर आने वाले वीडियो में मैं एक ट्रिक के साथ भी आपको बता दूंगा कि कैसे आपको ऐसे क्वेश्चंस जब आते हैं तो उसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, KWU होगा। नेक्स्ट है, यदि 19, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास मिलता है कि यदि ए डिवाइड है, ठीक है, ऐसे प्रश्न 100% श्योर है पूछे जाते हैं, ठीक। ए डिवाइड है और बी मल्टीप्लाई है, ठीक है, और सी के लिए माइनस और डी के लिए प्लस, तब ये आपके पास जो दिया हुआ है 40A 5B 4A 2D और 12C 8 is equal to कितना होगा, ठीक है।
तो आप अगर देखें इसको अगर सॉल्व करते हैं तो ये आपके पास कितना आएगा, 20 आ जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि देखिए इसके पास क्या क्या दिया हुआ है। तो देखिए आपको किस प्रकार से सॉल्व करना है वो अगर आप देखें तो 40 और ए का मीनिंग क्या है आपके पास, डिवाइड है और फिर 5 है, तो 5 और 8 का आप डिवाइड करेंगे, 5 में 40 का डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 8 आएगा। फिर अब इसके बाद है आपके पास बी, बी का मीनिंग क्या है, यहाँ पास दिया हुआ है मल्टीप्लाई, तो बी का मल्टीप्लाई है, तो यहाँ से अब आपके पास बी के बाद क्या है, 4 है। ओके, तो जब इसका आप मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर कितना आता है, 4। और फिर इसके बाद आगे देखिए नेक्स्ट क्या मिलेगा आपको, ए का मीनिंग क्या है, डिवाइड है, तो फिर यानी 4 डिवाइडेड बाई 2, तो कितना आएगा, 2 आएगा और उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये आ गया आपके पास। फिर इसके बाद क्या दिया हुआ है आपके पास, नेक्स्ट है इसी के आगे कि 2d, okay, d का मीनिंग क्या है, प्लस है, तो आप प्लस कर दीजिए। फिर 12c, 12 माइनस 8 तो कितना आएगा आपके पास, 4 आएगा। तो इस टाइप से आप 8 में 2 का मल्टीप्लाई कीजिए और 4 को प्लस कर दीजिए। Option number C is a correct answer. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट आंसर 20 हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला प्रश्न है, नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेगा आपको 20 नंबर, सेम इसी यही ऑर्डर है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 20 डालकर कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है वो आपको बताना है। नेक्स्ट है 21, निम्न में से संक्रियाओं पर बदलने पर, निम्न में से किन संक्रियाओं को परस्पर बदलने पर दिया गया समीकरण सही हो जाएगा। ठीक है, तो जो आपके पास क्वेश्चंस दिया हुआ है उसी के अनुसार आपको बनाना है। तो देख सकते हैं 64 माइनस 8 है इंटू 9 है डिवाइडेड बाई 8 है is equal to 64 है। ठीक है, तो इनमें से आपको क्या करना है कि अगर हम माइनस और डिवाइड का, माइनस और डिवाइड को हम क्या करें, एक्सचेंज मतलब आपस में चेंज कर दें, ठीक है, परस्पर बदल दें, राइट, इंटरचेंज कर दें, तो वो क्या होगा, वो चेंज हो जाएगा। मतलब यहाँ पर सब क्या होगा, अगर आप देखोगे तो अगर डिवाइड कर दोगे यहाँ पर 64 डिवाइडेड बाई हो जाएगा, क्या होगा, डिवाइडेड बाई 8 और इनटू फिर 9 है और इस डिवाइड की जगह पे क्या करना है, माइनस करना है, 9 माइनस 8। ओके, तो अब देखिए यहाँ पास अगर आप देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको, यहाँ पास 9 × 8, ठीक है, 9 माइनस 8 है। ओके, तो यहाँ से आप उसको सॉल्व भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार अगर हम देखें तो इन दोनों को अगर चेंज करना हो ना, यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 8 8 जाएगा, फिर इसके बाद 9 और 8 दिया हुआ है, ठीक है। तो इनमें से अगर आपको यहाँ पास मल्टीप्लाई करना है, ओके, तो 8 आने के बाद यहाँ पास 8 और 9 का आप मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 72 आएगा। और फिर डिवाइड की जगह पे आप माइनस कर दीजिए, 72 में 8 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 64 आ जाएगा, राइट। ये आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, पीट है ना, पीट डार और NA दिया हुआ है, यानी PITDARNA का मतलब you are good है, ठीक है। तो डार यानी DAR डार टॉक पा का मतलब गुड एंड बैड है, और टीन ना टॉक का मतलब they are bad है। तो इस भाषा में दे के लिए कौन सा शब्द आता है, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि दे के लिए कौन सा शब्द आता है, राइट। तो इसका अगर हम करेक्ट आंसर देखें तो क्या मिलेगा अपने को, टीन, ठीक है। टीन के लिए ये दे का शब्द आएगा, ठीक है। यहाँ से इसके लिए आप कंपेयर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, अगला प्रश्न है आपके पास 23 है, प्रश्न चित्र किस एक उत्तर चित्र में सन्निहित एवं छुपा हुआ है। तो आपको क्या करना है, इस प्रश्न के अनुसार प्रश्न चित्र है और उत्तर चित्र है। तो ये जो आपके पास जो क्वेश्चंस में ये वाला डायग्राम दिया हुआ है, किसी एक में क्या है, उसमें इमेज प्रदर्शित किया गया, मतलब छिपा हुआ है, वो उसे आपको पहचानना है, ठीक है। तो किस प्रकार से पहचानेंगे, तो आप देख सकते हैं ये वाला इस टाइप का कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न चित्र किस एक उत्तर चित्र में सन्निहित एवं छुपा हुआ है। तो इस प्रकार से मैंने ऊपर भी प्रश्न एक बता दिया है, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करेंगे आप, राइट, ओके। वैसे इसका आंसर 1 होगा। नेक्स्ट देख लीजिए, विलुप्त पद ज्ञात करना है। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं, यहाँ पास क्या है, विलुप्त पद है, तो उसे आपको ज्ञात करना है। यहाँ पास 58 64 दिया हुआ है, ओके। और इसका भी एक ऑर्डर जैसे मैंने बताया था आपको उसी प्रकार से करना है। तो देख सकते हैं आपको इसमें विलुप्त पद बताना है। तो विलुप्त पद के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पास आप पहले इन तो इन दोनों को देखिए किस ऑर्डर में दिया गया है। तो यहाँ पास 14 और 15 को आप प्लस कीजिए, ठीक है, 15 और 14 को प्लस करेंगे तो देख लीजिए आपके पास कितना आता है, 29 आएगा, और 29 में 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 58 आ जाएगा। That same type अब आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा, 15 और 70 को जब प्लस करेंगे तो 32 आएगा और 32 में 2 का मल्टीप्लाई करेंगे 64 मिलेगा आपको। That same type यहाँ पास आपको 18 और 16 को प्लस करना है तो कितना आपके पास आएगा, 34। इसमें आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 और 6, यानी option number A correct answer हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए 26 नंबर, विलुप्त पद ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसका भी एक ऐसे ही आपको ऑर्डर बनाना है और उसके बाद इसको आंसर आपको बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास हो जाएगा, उसका करेक्ट आंसर होगा आपके पास, यानी विलुप्त पद यहाँ पास आपके पास जो दिया हुआ है इसके अनुसार 38 इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए 27 को जो मैंने पहले ऊपर बताया था उसको आप उसी प्रकार से इसको करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट आगे का देखिए 28 क्वेश्चंस। एक तस्वीर की ओर संकेत करते हुए एक आदमी ने कहा कि मेरे कोई भाई या बहन नहीं है, परंतु उस आदमी के पिता मेरे पिता के पुत्र हैं। वह तस्वीर किसकी थी, ठीक है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइप का क्वेश्चन है और इस प्रकार के क्वेश्चंस रिलेशन से क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो आप इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। ओके, इसका जो क्वेश्चंस का आंसर मैं वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगा बाद में, तो आप उसे देख लीजिएगा, राइट। नेक्स्ट 29 नंबर का क्वेश्चंस क्या है, किसी सांकेतिक मोड यानी किसी सांकेतिक कोड में प्रॉब्लम को ये दिया गया है MPER और LOB, है ना, राइट। मेम्पिर लॉब दिया हुआ है, लिखा जाता है, तो उस कोड में नंबर्स को कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो नंबर्स को कैसे लिखेंगे उसके बारे में आपको बताना है। तो देख सकते हो आप कि नंबर्स, ठीक है, यहाँ पास इसको हम इसी ऑर्डर में कैसे लिखेंगे, जस्ट हमको क्या करना है, यानी पहले और लास्ट वाले को लिखना है, फिर इसके बाद इसको और इसको लिखना है, ठीक है। यानी एक लेटर आप इधर से लेंगे और एक लेटर इस साइड से लेंगे, लेफ्ट साइड से और राइट साइड से, ओके। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो हमारे पास ये वाला होगा SNRUEMB।
राइट। ओके, नेक्स्ट देख लीजिए 30 नंबर का जो क्वेश्चन है आपके पास, किसी सांकेतिक कोड में, ठीक है, ट्रायंगल और एक स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, तो ट्रायंगल और स्क्वायर दिया हुआ है तो इसके लिए भी इसका मतलब क्या होता है, राम is going, ठीक है। फिर अगेन उसका एक पॉइंट दिया है, इसका मतलब श्याम is going. फिर उसके बाद एक पॉइंट है, फिर प्लस है, फिर ट्रायंगल है, इसका मतलब होता है राम एंड श्याम। फिर उस कोड में श्याम को कैसे लिखेंगे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं श्याम के लिए यहाँ पास अगर आप देखेंगे तो क्या है, एक ट्रायंगल बना हुआ है, तो श्याम के लिए पूछा गया है, ठीक है। फिर दूसरा, फिर अगर आप देखें उससे पहले वाले में तो बोला गया है कि फर्स्ट नंबर में देखेंगे तो राम is going, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड में देखेंगे तो आपके पास इसका मतलब दिया है श्याम is going, but यहाँ पास अलग ये है कि राम एंड श्याम दिया हुआ है, राम एंड श्याम दिया हुआ है। तो श्याम के लिए अगर हम देखें तो यहाँ पास आपके पास जो कोड बनेगा वो किस प्रकार का कोड बनेगा, एक पॉइंट बनेगा, एक पॉइंट बनेगा यहाँ पास, ठीक है, क्योंकि देखिए श्याम यहाँ भी है, ओके, और इस सेंटेंस में भी श्याम है, तो दोनों के लिए आपके पास अगर देखें ये कॉमन मिल जाएगा आपको, ओके, तो इसलिए आप इसको अप्लाई करेंगे D, option number D. Next अगला प्रश्न देखिए, अब सामान्य ज्ञान से प्रश्न है, ठीक है, उसको देख लेते हैं। प्रश्न है आपके पास, उत्तम स्वास्थ्य निम्न में से किन कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है, तो इसका आपके पास ऑप्शन है अनुवांशिक कारक, भौतिक वातावरण, सामाजिक एवं आर्थिक वातावरण और उपरोक्त सभी, ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, कोरोना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टीका 12 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है, तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। वैसे जनरली ये लगभग लोगों को पता होगा, ओके। नेक्स्ट देखिए, फिर धारित विकास लक्ष्य में कितने लक्ष्य शामिल किए गए हैं, ठीक है, धारित विकास लक्ष्य में कितने लक्ष्य शामिल किए गए हैं, तो इसका 17 लक्ष्य ऐसे हैं जो इसमें शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट है, अगला प्रश्न है आपके पास, सकल घरेलू उत्पाद का कम से कम कितना प्रतिशत, कम से कम कितना प्रतिशत शिक्षा पर व्यय किया जाता है, यानी घरेलू उत्पाद का कितना परसेंट जो है एजुकेशन पर खर्च किया जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर 6% होगा। 6% ऐसा है कि जो सकल घरेलू उत्पाद से वो कितना एजुकेशन पर उसको इन्वेस्ट किया जाता है, स्पेंड किया जाता है। नेक्स्ट है, महोगनी किस प्रकार के वन है, महोगनी किस प्रकार का वन है, तो याद रखिएगा महोगनी जो है एक उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के अंतर्गत आता है।
नेक्स्ट है, भारत के किस स्थान पर 5 देशों की सीमाएं मिलती हैं? तो वो कौन सा स्थान है जहां 5 देशों की सीमाएं मिल रही हैं, यानी 5 कंट्री का जो बॉर्डर है वो वहां पास मिलता है, राइट। तो वो कौन सा है, याद रखिएगा गिलगित, ठीक है। वो कौन सा स्थान है, प्लेस कौन सा है, गिलगित। नेक्स्ट है 37 क्वेश्चंस कि निम्नलिखित में से किस स्थान में आज़ाद हिंद फौज ने अपनी अंतरिम सरकार स्थापित की थी? तो कहाँ उन्होंने अंतरिम सरकार स्थापित की थी? ऑप्शन नंबर बी, इम्फाल, ठीक है। ये बी, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। इम्फाल में उन्होंने अपनी अंतरिम सरकार स्थापित की थी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए 28 नंबर का, ये सॉरी 38 क्वेश्चंस प्रश्न है आपके पास, यदि संघ द्वारा दिए गए अनुदेशों का पालन करने में राज्य सरकार असफल हो जाए तो क्या होगा? ठीक है, ऑप्शन दिया हुआ है आपके पास। ओके, तो ऑप्शन के अनुसार हमारे पास ऑप्शन नंबर सी कि राष्ट्रपति यह मान सकते हैं कि राज्य सरकार संविधान के अनुरूप नहीं चल पा रही है। ठीक है, तो ऐसे स्थिति में राज्य सरकार है ना, यानी राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है। प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि 39 नई शिक्षा नीति यानी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। NEP 2020 यानी 2020 के अनुसार व्यावसायिक एकीकरण किस कक्षा के बाद किया जाना है? आपके पास ऑप्शन दिया है कक्षा 6 के बाद, 10 के बाद और 12 के बाद, और आगे का ऑप्शन देखें तो आपके पास कॉलेज के बाद। ठीक है, तो कॉलेज के बाद, तो अब यहाँ पास कॉलेज के आरंभिक वर्ष दिया है, तो इसका आंसर होगा 6 के बाद ये योजनाएं चालू की गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? और कुछ फ्रेंड्स ये भी पूछ रहे थे कि क्या बीएड एक साल का होगा पीजी स्टूडेंट के लिए, तो मैं उनकी जानकारी के लिए बता दूं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये ज़रूर नियम है, बट अभी हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में ये इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है इस वर्ष तो ये इसकी जानकारी जुलाई से अगस्त के बीच में प्राप्त होगी। तो जैसे ही इसकी जानकारी प्राप्त होती है तो आप लोगों को इसकी जानकारी दे दी जाएगी। प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? बच्चों को ज्ञान का सृजन करने में सक्षम बनाने के लिए मातृभाषा एक महत्वपूर्ण उपकरण है। नेक्स्ट है, बच्चों की सामाजिक पृष्ठभूमि उन्हें ज्ञान का सृजन करने में सक्षम बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। भाषा शिक्षण बहुभाषिक होना चाहिए और बहुभाषिकता सीखने में एक बाधा है। तो इनमें से करेक्ट आंसर अगर हम देखें तो ये बहुभाषिकता सीखने में एक बाधा, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब इसके अनुसार अगर हम अब आगे के प्रश्नों को देखें तो देख सकते हैं आप 41 क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित करना है, ठीक है। गोलकनाथ दिया हुआ है, मूल कर्तव्य, गोलकनाथ मुकदमा, आंतरिक आपात दिया हुआ है, ठीक है, और फिर 10वीं अनुसूची है, स्वर्ण सिंह समिति, 24वां संशोधन और दल बदल निषेध अधिनियम, ये 44वां संशोधन दिया हुआ है। तो यहाँ से हम इसका करेक्ट आंसर अगर हम देखेंगे तो हमारे पास ये आएगा नेक्स्ट ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ये थर्ड जो आपके पास कंडीशन है, थर्ड, फोर और फर्स्ट और सेकंड, ये आपके पास ऑर्डर सेम हो जाएगा, ठीक है। ये आपके पास ऑर्डर देख सकते हैं यहाँ से, आप एक बार चेक कर लीजिए। यहाँ से मैंने बताया आपको ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या दिया, सबसे पहले थर्ड दिया यानी गोलकनाथ मुकदमा 24वां संशोधन के रूप में होगा, और फिर आंतरिक आपात ये 44वां संशोधन होगा, और स्वर्ण सिंह ये मूल कर्तव्य उनका, और दल बदल निषेध अधिनियम ये आ जाता है 10वीं अनुसूची के अंतर्गत। नेक्स्ट अब हम देखेंगे अगला प्रश्न का आंसर। प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद 246 संबंधित है, किससे संबंधित है ये आपको बताना है। संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और अविष्ट सूची, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पहला, दूसरा और तीसरा, ये सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा शिक्षा दर्शन शिक्षण में परियोजना पद्धति की अनुशंसा करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा कि प्रयोजनवाद। अगला प्रश्न है, योग सूत्र के रचयिता कौन है? तो योग सूत्र के रचयिता याद रखिए पतंजलि हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य की समुद्री तट से समुद्री तट लंबा है? ठीक है, भारत किस राज्य की समुद्री तट से लंबा है, तो ये आपको बताना है। ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ठीक है। तो इसका आंसर आपके पास गुजरात होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन्हें नैनो प्रौद्योगिकी का पिता माना जाता है या कहा जाता है? ठीक है, तो हेनरिच रोहर को इसका नैनो प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है, यानी father of the nano technology.
नेक्स्ट प्रश्न है आपके पास, भारत की जनसंख्या 2000 का दीर्घकालीन उद्देश्य क्या है? ठीक है, तो इसका उद्देश्य है कि स्थिर जनसंख्या की स्थिति को प्राप्त करना। अगला प्रश्न है, भारत में भूमि सीमाबंदी की उच्चतम सीमा असंचित भूमि में क्या है? ठीक है, तो इसका आंसर होगा 54 एकड़। नेक्स्ट अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस स्थान में चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिन व्यतीत किए? ठीक है, कौन सा ऐसी जगह है जिन्होंने अपना अंतिम दिन व्यक्त किया था वहाँ? तो पाटलिपुत्र, कुशीनगर, श्रवणबेलगोल और हस्तिनापुर। तो इसमें से जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा श्रवण बेलगोल। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, अभी इस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट किए हैं और जल्द ही हम इसके अगले वीडियो में 50 क्वेश्चंस और हम आपको बता देंगे और उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज लेकर आएंगे आप लोगों के लिए। ओके, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और जो भी डाउट होता है वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं। ओके, तो प्रश्न है आपके पास, लास्ट क्वेश्चन देखेंगे आज के वीडियो का कि शिव जी के तोपखाने का प्रमुख निम्नलिखित में से कौन था? तो सिद्धी इब्राहिम, इब्राहिम गार्दी और मालिक बिन इब्राहिम और इब्राहिम हुसैन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सिद्धी इब्राहिम। ओके, तो इस प्रकार से आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. और आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए, आने वाले एग्ज़ाम के लिए अच्छे से तैयारी कीजिए। हमारी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। Okay, thank you.